दाल तो हम सभी बनाते हैं और रोज़ बनाते हैं, पर कभी कुछ नया बनाने का मन करता है तो आज हम बहुत ही सिंपल, बहुत ही इजी recipe बनाएंगे जो घर के सामान से बनती है, और वो है मसालेदार चटपटी urad ki daal। इसे कोई भी इजीली बना सकता है, चाहे वो कोई बैचलर हो, चाहे स्टूडेंट हो, चाहे बिगनर हो, चाहे हाउसवाइफ हो। तो चलिए किचन में और बनाते हैं masaledaar urad ki daal। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब कर लीजिए। ये जो बेल वाला आइकन है ना, इसे दबा दें और यहाँ पर ऑल आ गया है तो बस अब आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहेगी। Thank you. तो यहाँ मैंने 1 कप उड़द की धुली हुई दाल ले ली है, जो वाइट वाली urad ki daal होती है वो ले ली है, और उसे आप कम से कम 2-3 पानी से अच्छे तरीके से धो लें। उससे क्या होगा, जब आप इसको मलमल के धोएंगे तो इसकी जो पॉलिश है वो निकल जाती है, और जो कि बहुत ज़रूरी है। तो अब इसे इससे हाथ से रगड़ रगड़ के 2-3 बार धो लें और बस फिर कम से कम आधा घंटा के लिए तो इसको भिगा कर रख ही दें एक साइड में। और यहाँ मैंने कुकर ले लिया है और कुकर के अंदर कम से कम 3-4 टेबलस्पून भर के आप क्या डाल देंगे, ऑयल। आप इसके अंदर ऑयल कोई सा भी डाल सकते हैं। और उसके बाद मैंने इसके अंदर डाल दिया है zeera। आप एक zeera डाल दीजिए आधा चम्मच, और थोड़ी सी hing ज़रूर डालिए क्योंकि urad ki daal हैवी होती है। और अब इसमें मैंने 2 medium size के जो Onions थे उनको फाइनली चॉप करके डाल दिया है और इसको हल्का सा गुलाबी होने तक भूनेंगे। और यहाँ मैं क्या कर रही हूँ, मैंने जिंजर और Garlic ले लिया है और उसके अंदर थोड़ा सा नमक डाला है क्योंकि कूटने में आसानी रहती है। कूट कर डालिए, बहुत बढ़िया टेस्ट आता है, नहीं तो आप पेस्ट भी डाल सकते हैं 1 टेबल स्पून। और बस उससे भी हम इसके अंदर डाल के क्या करेंगे, हल्का सा भून लेंगे। इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है कि हमारी अनियन जो है वो बहुत ज़्यादा ब्लैक ना हो, हल्का सा गुलाबी कलर वो पकड़े और बस उसी टाइम आप इसके अंदर जिंजर Garlic का पेस्ट डाल दीजिए तो ये फ्लेवर्स बहुत अच्छे आते हैं। अब देखिए एक्स्ट्रा फ्लेवर के लिए मैंने 1 चम्मच यहाँ असली घी डाल दिया है। असली घी बाद में इसलिए डाला है कि इससे असली घी जो है उसको जलेगा नहीं। और बस अब इसमें 2 टमाटर मैंने फाइनली चॉप करके रखे थे वो डाल दें। और यहाँ डाल दें आप आधा चम्मच के करीब नमक। उससे क्या होता है कि बहुत जल्दी टमाटर गल जाते हैं। और उसके बाद 2 से 3 हरी मिर्चें slitted करके डाल दें, फ्लेवर बहुत अच्छा आता है और इससे क्या होता है इसकी तेज़ी भी निकल जाती है। और अब मैंने डाल दिया है इसके अंदर Kashmiri mirch पाउडर, आप चाहें तो तेज़ मिर्ची वाला भी डाल सकते हैं। और अब मैंने इसके अंदर डाल दिया हल्दी और अपने टेस्ट के हिसाब से आप इसके अंदर डालिए नमक। नमक हमेशा अपने टेस्ट के हिसाब से। और अब मैंने इसके अंदर डाल दिया थोड़ा सा किचन किंग मसाला। आप चाहें तो garam masala डाल दें और नहीं तो आपके पास अगर मोटी इलायची और दालचीनी हो तो वो थोड़ी सी डाल दें, अच्छा टेस्ट आता है। और अब 2 चम्मच भर के मैंने इसके अंदर डाल दिया है अपना कोरिएंडर पाउडर बस। और थोड़ा सा पानी डालेंगे और अपने मसाले को भून लेंगे। और अब इसके अंदर हम डाल देंगे जो हमने सोक करके दाल रखी थी वो।
बस दाल डालने के बाद हमें इसके अंदर पानी डालना है। आप इस चीज़ का ध्यान रखिए कि आप जो पानी डालेंगे वो कम से कम डेढ़ से दो इंच आपका ऊपर होना चाहिए दाल से। बस तो इसको आप ज़रूर देख लें और दाल अगर अच्छे से भीगी हुई है तो दाल आपकी जल्दी हो जाएगी, नहीं तो उसको बनने में थोड़ा सा टाइम लग जाता है। तो बस अब विसल लगा देते हैं हम इसके अंदर। तो जब दो सीटी आपकी आ जाएँ तो उसके बाद आप पाँच से सात मिनट अपनी दाल को ढक कर रख दें और उसको चेक कर लें। अगर आपकी दाल नहीं गली है उस टाइम पर भी तो बस उसके अंदर आप क्या करेंगे, थोड़ा सा पानी और डाल दें और मीडियम फ्लेम पर उसको पकने दें। और जब बन जाए तो जैसे मैंने हरा धनिया डाल दिया है, आप हरा धनिया डाल दीजिए, थोड़ी सी kasoori methi इसके अंदर डालिए और बस उसके बाद आपकी दाल जो है वो क्या बल्ले बल्ले करेगी कि आपको पता भी नहीं लगेगा। ऊपर से डाल दिए मैंने ginger juliennes इसके अंदर और बस इसको हल्का सा मिक्स कर देते हैं। और चलिए अब हम इसकी प्लेटिंग करके आपको दिखाते हैं। और बस आपका डिनर या लंच जो आप चाहें वो झटपट बन के तैयार हो जाएगा। तो चलिए अब इसकी प्लेटिंग करते हैं। ये देखिए कितनी बढ़िया दाल लग रही है, है ना? बिल्कुल chatpati masaledaar लजीज लज्जतदार दाल आपकी बनके तैयार हो गई है। बस तो इसे सर्व कीजिए आप किसी भी रोटी के साथ, राइस के साथ, पराठे के साथ और बस सबसे वाहवाही लूटिए। ये देखिए, और यकीन मानिए देखने में ये कितनी इजी लग रही है ना, और खाने में ये उतनी ही बढ़िया दाल होगी। आपको वाकई में लगेगा कि कोई डिफरेंट सी चीज़ बनी है। एक बार इसे बना कर देखिए और मेरी गारंटी है कि आपको ये बहुत अच्छी लगेगी। आप इसके सामने ना और नॉर्मल दाल बनाना फिर भूल ही जाएंगे। जब कुछ चटपटा बनाने का मन करेगा या लगे घर में कोई सब्जी नहीं है या कोई मेहमान आ रहे हैं तो आप बस यही दाल बनाएंगे। देखिए ऊपर से मैंने इसके अंदर डाल दिया थोड़ा सा असली घी, क्योंकि वो तो इसकी जान है, ऊपर से डालेंगे तो उसका फ्लेवर ही डिफरेंट आता है। थोड़ा सा धनिया डाल दीजिए और उसके ऊपर हम डाल देंगे थोड़े से ginger juliennes और हरी मिर्च, और हमारी जो दाल है वो बन के बिल्कुल तैयार हो गई है। तो अगर आपको ये recipe पसंद आ जाए आप इसे बनाएं और अगर अच्छी लगे तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें और उन्हें भी अगर इसका टेस्ट अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए। चलिए तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में नई recipe के साथ या नए व्लॉग में आप लोगों के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए और ये दाल कैसी बनी प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। चलिए टिल then good bye, अपना ध्यान रखिए, फिर मिलते हैं। Bye bye, God bless you all.